Welcome back to our channel dear student. देखिए SSC GD कांस्टेबल का अभी जो एग्जाम होने वाला है उसके लिए प्रीवियस ईयर के GK Questions की ये सीरीज आज से शुरू हो रही है। आपको बता दें कि करंट अफेयर जनवरी से लेकर के अक्टूबर तक का जो सीरीज है वो भी कल से शुरू हो चुका है। तो कल उसका पहला वीडियो आ चुका है, आपने उसको नहीं देखा है तो देख सकते हैं। और उसमें लगभग 81 लाइक आ चुके हैं। अगर 100 लाइक हो जाते हैं तो उसकी पीडीएफ जो है हम टेलीग्राम पर भेज देंगे। 81 लाइक तक पहुंच गया है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। जैसे भी 100 होता है, जैसे ही हम तुरंत आपको पीडीएफ दे देंगे। अब बात करते हैं आज की इस वीडियो का, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। इनमें पिछले वर्षों के वो सवाल शामिल किए गए हैं जो बार-बार रिपीट होते रहते हैं। तो SSC GD के लिए ये रामबाण साबित होने वाला है। ध्यान से पूरी वीडियो को देखिएगा, क्वेश्चंस देखिएगा, आपको समझ में आएगा। फिर इसको, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। इसमें इतने सेलेक्टेड क्वेश्चन हैं कि आप देखते ही खुश हो जाएंगे। आपको लगेगा कि जी हाँ बिल्कुल क्वेश्चंस जो भी बच्चे पहले एग्जाम दिए हुए हैं बिल्कुल रिलेट कर पाएंगे। आइए देखते हैं, पहला क्वेश्चन यहाँ पर आपके सामने है कि विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार रिपीट हो चुका है। बात करते हैं इसकी ऑप्शन की, तो option number C is right here, 16 सितंबर को मनाया जाता है। ये क्यों मनाया जाता है सर जी? बात देखिए ये है ना कि अगर एक शब्दों में ओजोन की महत्वता के बारे में बताया जाए तो यूं समझिए कि ऑक्सीजन से ज़्यादा, ऑक्सीजन से ज़्यादा महत्वपूर्ण है ओजोन परत, ठीक है। इसीलिए इस दिन को 16 सितंबर को मनाया जाता है ताकि लोगों के बीच ओजोन परत के बारे में समझाया जा सके, जागरूकता फैलाई जा सकते। जो लोग प्रदूषण करते हैं इससे ओजोन का ह्रास होता है, नुकसान होता है, और जैसे ही ओजोन परत खत्म हो जाएगी धीरे-धीरे, उसके बाद पृथ्वी पर जीवन होना असंभव, नामुमकिन हो जाएगा। तो इसलिए ओजोन जो है कि बहुत ही महत्व रखती है ह्यूमन लाइफ के बीच में, है ना। कोई भी जीव, कोई भी प्राणी हो। बात समझ में आ गई। 16 सितंबर को मनाया जाता है, याद रखिएगा। थोड़ा सा बैकग्राउंड बताते चलेंगे ताकि आपको चीज़ें याद हो पाए, आप रिलेट कर पाए, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, विवेकानंद। किसने किया था? विवेकानंद। कब किया था? 1 मई अठारह सौ संतानवे यानी 1897 को किया था इन्होंने। इसका जो हेड, हेडक्वार्टर है वो है पश्चिम बंगाल में। बात क्लियर है। रामकृष्ण मिशन, विवेकानंद, 1 मई अठारह सौ संतानवे।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि इसरो यानी कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का गठन निम्न में से किस वर्ष किया गया? तो देखिए यहाँ पर बात करते हैं ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, 1969 में हुआ था। अगर बात करेंगे एग्जैक्टली डेट की तो 15 अगस्त 1969 को किया गया था। अगर बात करेंगे इसरो के मुख्यालय का तो वो है बेंगलोर यानी कि कर्नाटक में। क्लियर। अगला है भारतीय उच्च न्यायालय, भारतीय उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राष्ट्रपति। अब देखिए भारतीय संविधान जो है ना, संविधान के अनुच्छेद 216, अनुच्छेद 216 के अंतर्गत उच्च न्यायालय का गठन होता है और उसके बाद अनुच्छेद 217 के तहत क्या होता है, उच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनकी नियुक्ति होती है और उनकी नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति करता है। बात क्लियर। 216 अनुच्छेद 216 के तहत क्या होता है, उच्च न्यायालय का गठन होता है और 217 के तहत न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है और नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति करता है। थोड़ा सा अगर दिमाग ओपन करके और चीज़ों को थोड़ा सा आराम से समझेंगे ना तो सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। हम थोड़ा सा डिटेल भी आपको बताते चल रहे हैं। अगला है कि सत्याग्रह शब्द का निर्माण किसने किया था, बताइएगा। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है महात्मा गांधी, इसमें कुछ समझाने लायक नहीं है। नेक्स्ट है कि भारतीय वन सेवा की स्थापना कब हुई, कब की गई, तो 1 जुलाई उन्नीस सौ को, ठीक है, 1 जुलाई उन्नीस सौ छाछठ, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए सही है, 1966। अगला है कि निम्नलिखित में से किसे भारत का तोता कहा जाता है, भारत का तोता, पैरट ऑफ इंडिया, कौन हो जाएगा, अमीर खुसरो। जी हाँ, ऑप्शन नंबर क्या होगा, बी, अमीर खुसरो। अगला है कि मध्य प्रदेश, ये देखिए समझने वाली थोड़ी सी बात है ना, मध्य प्रदेश की सीमा कितने राज्यों से लगती है, तो यहाँ पर आपको बता दें कि पाँच राज्यों से लगती है। कितने राज्यों से लगती है, पाँच राज्यों से। मध्य प्रदेश की सीमा पाँच राज्यों से लगती है। पाँच में से कौन कौन है, पहला है उत्तर प्रदेश, दूसरा है मध्य प्रदेश, तीसरा है गुजरात, चौथा है राजस्थान और पांचवा है छत्तीसगढ़। समझ में आया? फिर से उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, छत्तीसगढ़, है ना, पाँच राज्यों से जुड़ता है। इसकी कोई ट्रिक होगी तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, फिलहाल हमें कुछ याद नहीं आ रहा है ट्रिक वगैरह। ट्रिक, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की 15 जनवरी को किस रूप में मनाया जाता है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 15 जनवरी को किस रूप में मनाया जाता है बताइएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा क्या, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि थल सेना दिवस। 15 जनवरी को थल सेना दिवस के रूप में मनाया जाता है, है ना।
एक प्रश्न इसमें जो है वो हमें कमेंट बॉक्स में आप इसका आंसर बताएंगे, शहीद दिवस कब मनाया जाता है, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बीजापुर प्रसिद्ध है, बीजापुर किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये है गोल गुंबद के लिए प्रसिद्ध है ना। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी, गोल गुंबद के लिए प्रसिद्ध है। जिस क्वेश्चन में समझाने लायक होगा उसको समझा कर ही आगे बढ़ेंगे। अगला क्या है? अगला है कि द लास्ट चाइल्ड लिखी गई थी, किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ये मुल्क राज आनंद के द्वारा लिखी गई थी। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर है? बताइएगा, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर है डियर स्टूडेंट? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार आपके एग्जाम में देखने को मिला है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा पेरिस में। और पेरिस कहाँ पर है? फ्रांस में है ना, पेरिस फ्रांस में। तो यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर है? पेरिस में। ऑप्शन में अगर फ्रांस भी हो तो आप फ्रांस मारेंगे, मान लीजिए अगर फ्रांस, फ्रांस होगा तो पेरिस नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट, ऑरेंज राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? बहुत ही आराम से प्रैक्टिस करते रहिए, सिलेक्शन जरूर होगा, सफलता आपका कदम चूमेगी अगर इसी तरह से मेहनत करते रहेंगे। ऑरेंज राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो ये है असम में। अगला है कि भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील, ये कई बार, अ, विवादित क्वेश्चन रहता है, लेकिन क्लियरली यहाँ पर समझिएगा, भारत की सबसे बड़ी खारी पानी की झील जो है ना वो चिल्का झील है, ऑप्शन नंबर ए। अगर और पूछ ले कि अगर चिल्का झील कहाँ पर है, किस राज्य में है, तो वो है भारत के उड़ीसा राज्य में, ठीक ना। नेक्स्ट है कि स्वतंत्र भारत के, स्वतंत्र भारत के राष्ट्रध्वज की डिजाइन किसने तैयार की थी? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बंकिम चंद्र चटर्जी। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी काफी खूबसूरत क्वेश्चन है, है ना, देखने में जितना खूबसूरत है उतना ही महत्वपूर्ण भी है। राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? आसान है, जी हाँ, 12 जनवरी को मनाया जाता है। नहीं याद होता है तो याद रखना पड़ेगा, याद रखना चाहिए, क्योंकि आप क्या हैं, यूथ हैं, युवा हैं, और युवा आइकन किसको माना जाता है? स्वामी विवेकानंद को। शायद ही कोई ऐसा युवा होगा जो उनको आदर्श ना मानता हो, है ना, स्वामी विवेकानंद। तो उनकी जो जन्म जयंती है 12 जनवरी है और उसी दिन मनाया जाता है राष्ट्रीय युवा दिवस। युवा है तो स्वामी विवेकानंद को आदर्श जरूर मानते होंगे, ठीक ना, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। भारत में कौन सी नदी विभ्रंश घाटी में बहती है? बताइएगा, भारत में कौन सी नदी विभ्रंश घाटी में बहती है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। जी हाँ, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी हो जाएगा नर्मदा। नेक्स्ट क्वेश्चन है और आई थिंक ये लास्ट क्वेश्चन भी है, इसको सही करिएगा। यहाँ पर है महात्मा गांधी की विश्व में सबसे ऊंची मूर्ति कहाँ स्थित है? देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा, अ, ये कंट्रोवर्सी कर सकता है, लेकिन जहाँ तक मुझे पता है कि इसका जो सही ऑप्शन है वो है पटना, है ना। इसका सही ऑप्शन क्या है? पटना। पटना के गांधी मैदान में, पटना कहाँ की राजधानी है? बिहार की, है ना। तो पटना के गांधी मैदान में सत्तर फीट ऊंची कांस्य की प्रतिमा है। सत्तर फीट ऊंची क्या है? कांस्य की महात्मा गांधी की प्रतिमा है और वही विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा है। किसकी? महात्मा गांधी की। तो ऑप्शन नंबर बी हो, होगा अकॉर्डिंग टू मी, और आपको हो सकता है कि ऑप्शन सी लगे, तो जब भी होगा बताइएगा, लेकिन option number B is right here according to me. ठीक है, ये थोड़ा सा सस्पेंस वाला क्वेश्चन था, लेकिन एग्जैक्टली पहले शायद लखनऊ था, लेकिन अब जो है कि पटना है, पटना में जो बना हुआ है नया। क्लियर है? आज के लिए इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और आपकी जो भी राय होगी। अभी देखिए ये जीके का था ना, जीके का था SSC GD के लिए वीडियो, करंट अफेयर का भी चल रहा है, और साथ ही साथ मैं इंग्लिश वगैरह का भी मैं आपको आगे प्रैक्टिस कराऊंगा। जो भी आपकी राय होगी, जो भी आप सोचते होंगे, आपको क्वेश्चंस कैसे लगी, वीडियो कैसी लगी, सारी डिटेल्स आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। बाकी आपके कोई भी डाउट्स हो, कोई, कोई भी क्वेश्चन को लेकर के विवाद मन में उठता हो कि नहीं सर ये नहीं ये होना चाहिए था, तो वो भी चीज़ आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हम बिल्कुल आपके साथ हैं। इस वीडियो को लाइक करिएगा अगर अच्छा लगा हो तो, नहीं लगा हो तो डिसलाइक कर दीजिएगा, ठीक ना। बाकी चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।